वेलकम तू स्टार टेक्निलोजीज आज हम स्टार की FFS 5000S की अन्बॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कि इसकी पर्फॉमेंस कैसी है तो यह FFS 5000S मशीन है जो की वन यूनिट हमें इस बॉक्स में मिलती है एक केबल स्ट्रिपर मिलता है फाइबर केबल स्ट्रिपर पावर कोड टेबल टॉक क्लीवर एक एर ब्लॉवर एल्कॉल डेस्पेंसर बॉक्स पावर एडप्टर और कैरी केस बैल्ट और साथ में उती है एक कुलिंग ट्रिप मशीन के पर्फॉमेंस लेवल को टेस्ट करने के लिए सबसे पहले हम मशीन का वूटिन टाइम देखते है कि मशीन कितनी देर में आन होती है सो मशीन पावर बटन प्रेस करने के विदिन टू सेकंड में मशीन रेड़ी है स्प्लाइस के लिए सो इसका बूटिन टाइम बहुत फास्ट है लेट सी दा परफॉमेंस वाइ दूटिन वन प्रेस स्प्लाइस वन सेंगल मॉल फाइबर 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 फॉर्स्ट मशीन के अंदर यूनिवर्सल होलडर्स प्रोवाइड किये गये है जिसमें आप एक्टल कपलर और बेर फाइबर और टाइप्स की और प्रोफाइल की फाइवर को आप इस मशीन के अंदर रख सकते हो चाहें वो सिंगल मोड फाइवर हो, मल्टी मोड फाइवर हो, एंजेट फाइवर हो या फिर आपकी टिक टैन हो So, वन साइड हमने फाइवर को प्लेस कर दिया मशीन का जो स्प्लाइस टाइम है वो 6 सेकेंड है लेट्स चेक कि 6 सेकेंड में कम्प्लीट्ली स्प्लाइस करती है या नहीं So, यह फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है आपका hood बंद करते ही, automatically machine fiber को align करती है, proper position में लाकर, उसे splice करती है, so here we can see the left and right fiber angles, both angles are 0.1 and 0.4, and the losses is 0.00, so it perfectly joined the fiber, so it's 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 perfectly joined the fiber, here you can see the angles, and here you can see the loss, so now we'll test the machine heating performance, को test करेंगे, machine में जो heater आपको प्रोवाइट किया जा रहा है, वो calibrated heater है, that means, कि आप जो भी sleep इसके अंदर रखोगे, उस sleep को perfectly melt होने तक, paste होने तक fiber पर, यह उसे heat करता है, then उसके बाद आपको एक वीप का sounds नहीं देगा, that means, कि आपका sleep properly paste हो गया है, fiber पर, so here you can see the light, that means, heater is still on, now, we can see, it perfectly melt the sleep, अब मशीन के additional features को देखते हैं, जो कि आपको इसमें प्रोवाइट किये गए हैं, OPM and BFL, so let's check the performance of OPM and BFL बोथ, so उसके लिए हमने एक laser source लिया है, जिसमें आपकी power out minus 7 dB है, simply आपको OPM वाले, icon पर आकर enter करना है, so here you can see minus 7.77, that means कि आपका OPM प्रोपर ली बद कर रहा है, next, let's check the BFL, so here you can see LED razor option, simply इसे on करने के लिए आपको इस बट्टन पर क्लिक करना है, लेजर इस ओन ना, लेजर की capability 10 km की है, सो यहाँ पर OPM और लेजर प्रोपरली वर्क कर रहे है, सो हमने machine के almost 3 features को test किया है, और machine की performance बहुत अच्छी है, and machine is completely light-weighted and with good performance, thank you for watching the video, कर दो